Hello friends, welcome to JobSuru YouTube channel. दोस्तों, झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा जो है JMLCCE जो आपका मैट्रिक स्तर की संयुक्त परीक्षा होती है उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर दिया है। आप यहां से इसका रजिस्ट्रेशन करके एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, आप उस पर क्लिक करके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे। वहां पर आप सबसे पहले डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करें तो यहाँ पर नोटिफिकेशन खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर इसके बारे में डिटेल में जानकारी दी गई है कि कौन-कौन सी पोस्ट है, इसके लिए टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसके सिलेबस के बारे में यहाँ पर डिटेल में दिया गया है, जैसे कि हिंदी भाषा का ज्ञान, अंग्रेजी भाषा का ज्ञान। तो इसका अगर आप हैंड रिटन नोट्स चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताएं, उन लोगों को जो है हैंड रिटन नोट्स दे दिया जाएगा। तो अब बात करते हैं इसके फॉर्म की। तो सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड फिल करें और लॉगिन कर लें, नहीं तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है सबसे पहले सिटीजन सेलेक्ट करना होगा कि आप जो है भारतीय हैं तो आप यस कर दें। उसके बाद लोकल रेजिडेंट्स ऑफ झारखंड, अगर झारखंड के निवासी हैं तो यस कर दें और अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर दें। अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आप केवल अनरिजर्व कैटेगरी में ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यस कर दें और अगर नहीं है तो नो कर दें, तो इसके टाइप जो है बंद हो जाएंगे। अगला ऑप्शन है, क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं आर्मी, एयरफोर्स या नेवी में? अगर हैं तो यस करें। उसके बाद आपको experience, ex serviceman certificate number, certificate date issue, ये सारी चीज़ें डालनी होंगी और अगर नहीं है तो नो कर दें, ये सारी बंद हो जाएंगी। अब बात करते हैं do you claim reservation under sports quota. अगर आप स्पोर्ट्स के कोटा के अंडर जो है रिजर्वेशन चाहते हैं तो यस कर दें। टाइप आप स्पोर्ट्स सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट नंबर, डेट कब सर्टिफिकेट इशू हुआ था, ये सारी चीज़ें फिल करनी है। और अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन नहीं है तो आप इसको नो पे क्लिक करें। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका एप्लीकेंट नेम, आपको अपना नाम भरना होगा। तो नाम वही डालें जो आपका जो है टेंथ की मार्कशीट पे हो। इसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट करें और जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है और डेट ऑफ बर्थ के बाद अगला ऑप्शन आएगा मैरिटल स्टेटस का, आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं या फिर अदर। उसके बाद आधार नंबर डालें और उसके बाद टू आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, यानी कि आपके शरीर पे कोई निशान है, जैसे कि अगर तिल है तो हाथ पे, तो मोल ऑन हैंड, ऐसे करके आप लिख दें जिससे आपकी पहचान हो सके। तो इस तरह से आपको लिखना है। फिर फादर नेम, यहाँ पर दो भरने हैं आइडेंटिफिकेशन मार्क्स। फिर आपको जो है फादर नेम डालना है, अपने पिता का नाम डालें, माता का नाम डालें और मोबाइल नंबर डालें। इसके बाद ईमेल आईडी, उसको वेरीफाई करना होगा। अगला ऑप्शन है करस्पॉन्डेंस एड्रेस का, उसके बाद परमानेंट एड्रेस और इसके बाद अगला क्या है option for language paper two, कौन सी लैंग्वेज, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, संथाली सारी हैं। आप जो है लैंग्वेज सेलेक्ट कर लें।
इसके बाद आपको पोस्ट सिलेक्ट करनी है। इसमें दो है कीट पालक या इसके बराबर या कौशल शिल्प या फिर इसके बराबर, तो आप अच्छी तरह से नोटिफिकेशन को पढ़ लें। नेक्स्ट ऑप्शन है स्कूल नेम, टेंथ का स्कूल नेम डालना है, बोर्ड नेम डालना है और कब आपने जो है पास किया है, कितने नंबर आपको मिले हैं और अपने सब्जेक्ट, ये सारी डिटेल डालने के बाद आपको जो है जो आपके पास सर्टिफिकेट की जिस ज़रूरत है उसको सर्टिफिकेट सेलेक्ट करना है, बोर्ड डालना है, year of passing, percentage of marks और सर्टिफिकेट नंबर डालना है। एक्सपीरियंस अगर है तो आपको एक्सपीरियंस डालना होगा। इसके बाद इस बॉक्स को टिक करके सबमिट बटन पे क्लिक करें। इसके बाद जो है आपका फॉर्म इस तरह से दिखाई देगा, आप इसको अच्छी तरह से फिल कर दें और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे रजिस्ट्रेशन नंबर और लॉगिन आईडी आएगा, उसके आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन आएगा, लेकिन ये 24 घंटे में एक्टिवेट होगा, तो पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो एरर आ जाएगी, तो आप परेशान मत होना। यहाँ पर आपको लॉगिन करना है तो दोबारा आपको इसके वेबसाइट पे जाना होगा और यहाँ पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड फिल करें जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आया है। तो जब दोबारा लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आ रहा है आप एप्लीकेशन फ़ीस जो है रजिस्ट्रेशन के 24 घंटे बाद ही फिल कर सकते हैं। उसके बाद जो है तो आप 24 घंटे बाद दोबारा लॉगिन करें, तो आपको दोबारा लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद पेमेंट करें, पेमेंट करने के बाद फ़ोटो अपलोड करना है और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा, फाइनल प्रिंट ले लेना है। तो ये थी इसकी जानकारी। और आप इसका स्टडी मटेरियल चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में यस लिखें, जिन लोगों को चाहिए उन लोगों को हैंड रिटन हिंदी और इंग्लिश के नोट्स दे दिए जाएंगे। और इससे रिलेटेड कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।